जै मातादी दोस्तों पर प्रभाव डालने वाले वास्तु दोश दक्षिन दिशा के दोश दक्षिन दिशा में अपना सर रखकर सोने वाली ओर्तों का स्वास्थय सदा ढीला रहेगा यदि किसी कारणवार्श आप सुस्ती या बिमार महसूस कर रही है तो घर की उत्तर दिशा या पूर्व दिशा में जाकर बैठ जाएं इन दिशाओं को सूरे की दिशा मानी चाती हैं जो आपको पूरी तरह से उर्जा से भर देंगी दूसरी बार ट्वालेट के वास्तु दोश उत्तर पूर्व दिशा में टॉयलेट बनाने से बचिए इस दिशा में बातरूम और सचाले बनाने से घर में बिमारी वाला महौल बन जाता है इसका सबसे ज़्यादा असर घर की महिलाओं के स्वास्ते पर पढ़ता है तीसरी बात भारी समान गर के बीचों बेच किसी भी तरह का भारी समान ना रखें। जहां तक हो सके घर की इस दिशा को खाली रहने दें। अगर जरूरत लगे तो एक सुन्दर सा पौधा या फिर आर्टिफिशन फ्लावर पॉर्ट रख सकते हैं। चोथी बात, रात का अंधेरा घर के रंग भी और्टो की सेहच से काफी हद तक जुड़े होते हैं। घर को बिमारियों से दू रखने के लिए रात को अंधेरा करके ना सोई। रात को बरामदे में हलके नीले रंग का सौफ्ट बल्प लगाकर रखने से घर वालों का स्वास या सदस्य के लिए अशुब मानच आता है इस दिशा में पानी से जूड़ी कोई भी चीज रखने से घर की महिलाओं का स्वास्ते सदेव ढीला रहता है छटी बार दक्षिन दिशा में बरामदा घर की इस्त्रियों को सदा रोगी बनाकर रखता है जिस वजह से कमाया हुआ दवाईयों में खर्च हो सकता है और परिवार को आर्थी कस्ट में भी डाल सकता है तो दोस्तों ये थे वो छे दोश जो आपके घर की महिलाओं को हमेशा रोगी बनाए रखते हैं इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक अपने दोस्तों रिस्तिदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताती साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नौटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुं सकें धन्यवा दोस्तों